हेलो एवरीवन, तो कैसे हो आप सब? उम्मीद है ठीक होंगे। और आज फिर आप सभी का स्वागत करता हूं आपके अपने YouTube channel Vedic Academy पे। और आज लास्ट पार्ट है 2019 Previous YearQuestion paper NEET का ऑन NEET HUNTER 2020 बैच। और आपको पता है कि अभी तक हम पूरे 5 पार्ट कर चुके हैं। एक एक बात NCERT के कौन से क्लास से है, कौन से चैप्टर से है, कौन से पेज नंबर से है, जितना एक क्वेश्चन में हमने बहुत सारी चीजें समझने की कोशिश की। ठीक है, तो स्टार्ट करते हैं इसी के साथ। तो हमारा पहला क्वेश्चन आज का है 166, match the following gene of the lac operon with their respective products. अब ये क्वेश्चन उनके लिए बहुत इजी है जिन्होंने लैक ऑपरन का डायग्राम बनाया है, ट्वेल्थ पास आउट वाले बच्चे हैं उनके लिए बहुत इजी है, प्रैक्टिस में थे वो। और इसको करने के लिए सिंपल है, आप ट्रिक के थ्रू याद करिए। पिपो जया एक ट्रिक मैं आपको बता के चलता हूँ। पिपो जया एक ट्रिक थी, अगर उससे याद करना चाहते हो उससे कर लीजिए, बाकी आंसर सिंपल है, कोई दिक्कत नहीं है। तो जैसे कि यहाँ पे बात करें तो just a minute, let me take highlight. हाँ जी, तो इस पर अगर बात करें तो हमारे पास है आई जीन। आई जीन के, आई जीन क्या करता है आप सबको पता ही होगा कि ये एज अ रिप्रेसर काम करता है। जेड जीन की अगर बात की जाए तो ये किसकी तरह काम करता है, क्या करता है, बीटा गैलेक्टोसाइडेज के लिए है। ए जीन की अगर बात करें तो किसके लिए, ट्रांस एसिटाइलेज के लिए है। और वाई जीन की अगर बात की जाए तो परमिएज के लिए है। कोई दिक्कत नहीं, कहीं बाहर से कोई वर्ड नहीं, एक भी वर्ड बाहर का नहीं। तो इसके हिसाब से इसका जो आंसर हो गया वो हो गया 3। देख लेते हैं एक बार। हाँ जी, 3 आंसर है। और NCERT की बात की जाए तो पेज नंबर 116 NCERT क्लास ट्वेल्थ में दिया हुआ है ये, कोई दिक्कत नहीं। बाकी इसमें जो जो काम की चीजें हम देख लेते हैं एक बार। ठीक है, तो जैसे कि दे रखा है कि जेड जीन कोड करता है बीटा गैलेक्टोसाइडेज, और ये क्या करता है, जो हमारे डाइसैकेराइड है, जैसे कि नाम दिया है लैक्टोज, इसको तोड़ देता है छोटे छोटे यूनिट में, गैलेक्टेस और ग्लाइकोस में। ठीक है, एक बात क्लियर होगी यहाँ से। वाई जीन किससे रिलेटेड है, परमिएज से। नाम ही परमिएज छुपा हुआ है, यानी कि परमिएबिलिटी इंक्रीज करेगा बीटा गैलेक्टोसाइडेज की, यानी कि लैक्टोज की। ठीक है, और फिर वही बात की जाए ए जीन की, तो ए जीन भी यहाँ पर डायरेक्ट दे रखा है आपको कि ट्रांस एसिटाइलेज के लिए काम करता है, कोई दिक्कत नहीं। ठीक है बच्चों, बहुत सिंपल NCERT पूरा पैराग्राफ। मैं चाहूंगा कि इसमें आप एक दो बार डायग्राम प्रैक्टिस करें, बिना बनाए, बिना देखे भी एक बार बनाए, एक दो बार, तो ये चीजें आपको याद रहेगी, कोई दिक्कत नहीं आएगी। और एक जब कॉन्फिडेंस होता है ना कि हाँ क्वेश्चन पूरा मेरा है, वो तभी आएगा जब आपने प्रैक्टिस अच्छे से की। व्हाट इट। ठीक है, तो नेक्स्ट क्वेश्चन 167, it takes very long time for pineapple plant to produce flower. Which combination of hormones can be applied to artificially induce flowering in pineapple plant throughout the year to increase yield? देखो ये क्वेश्चन सुन के बच्चे सोचेंगे यार ये एनटीए वालों ने, ये NCERT वालों ने ये जरूर कुछ गड़बड़ किया है, कहीं ना कहीं मिला मुला के ऐसा कुछ किया हुआ है, तो बट ऐसा नहीं है, एज इट इज NCERT का है। इवन 50% बात तो NCERT में ही लिखी है, आपको अभी दिखा देता हूँ, ठीक है। बाकी अगर बात करें तो इसमें इसके डायरेक्ट आंसर की बात की जाए तो इसका डायरेक्ट आंसर है ऑक्सिन एंड इथाइलिन, ठीक है। बाकी इंडिविजुअल पार्ट आप NCERT में से जरूर पढ़ोगे, एक एक पैराग्राफ कौन क्या काम करता है, सबकी लिस्ट बनाइए, टेबल बनाइए, उस फॉर्म में याद करिए, ठीक है। बाकी आंसर एक ही है ना, हाँ जी, वन आंसर है इसका। और इसकी अगर बात की जाए तो क्लास इलेवेंथ में direct plant growth and regulator वाला जो चैप्टर है, पेज नंबर की अगर बात की जाए तो 250 पेज नंबर NCERT में दिया हुआ है। और यहाँ पे अगर बात की जाए तो यहाँ पे डायरेक्ट लिखा हुआ है ethylene is used to initiate flowering and synchronizing the fruit set in pineapple। ये डायरेक्ट यहाँ पे पाइनएप्पल के तरफ से यहाँ पे बातें लिखी हुई है। बाकी बहुत सारी बातें लिखी है, इथाइलिन डोरमेंसी ब्रेक करता है, ठीक है, ऐसा हार्मोन जो गैशियस है, वो सारी बातें यहाँ पे लिखी हुई है। आप पूरा पैराग्राफ जरूर पढ़िएगा, किस फॉर्म में मिलता है यहाँ पे ये भी इंपॉर्टेंट है, ठीक है। काफी बच्चे स्किप कर देते हैं ऐसे। एथिफोन या इथिफोन जो भी पढ़ना चाहे इस फॉर्म में मिलता है। गॉट इट? तो नेक्स्ट क्वेश्चन स्टार्ट करते हैं। 168, identify the cells whose secretion protects the lining of the gastrointestinal tract from the from various enzymes। देखो बड़ा सिंपल क्वेश्चन है, लेकिन वही है कि यहाँ पे इलेवेंथ की चीजें यहाँ पे घुसेड़ दी गई है, कोई दिक्कत नहीं। टेंथ से पढ़ते आ रहे हैं, क्या स्टमक वगैरह में ये एसिड वगैरह होता है तो उसको बचाने के लिए हमारे पास म्यूकस है, लेकिन म्यूकस जैसा वर्ड तो यहाँ है ही नहीं, ठीक है। और आपको यहाँ से एक बात याद करके चलनी है कि म्यूकस को एक सेल सिक्रेट करता है जिसका नाम होता है गॉबलेट सेल। कहीं जाने की जरूरत नहीं, NCERT का आंसर है। सेकंड देख लेते हैं, 168 सेकंड आंसर। और यहाँ पे लिखा हुआ है कि goblet cell secretes mucus, NCERT, कहीं बाहर जाने की जरूरत नहीं, कोई दिक्कत नहीं, ठीक है। बाकी चैप्टर 16 में पूरा दिया है डिटेल में। और बाकी यहाँ पे आप क्या क्या याद रखिए साथ में, म्यूकस नेक सेल भी सिक्रेट करता है म्यूकस, पेप्टिक सेल और चीफ सेल ये सिक्रेट करता है पेप्सिनोजन, पैराइटल सेल एंड और ऑक्सेंटिक सेल ये सिक्रेट करता है HCl और विटामिन बी ट्वेल्व का इंट्रिंसिक फैक्टर। बहुत अच्छा पैराग्राफ है, हमेशा ये एक, एक दूसरे ऑप्शन में ट्विस्ट करते हुए क्वेश्चन आए हुए हैं, तो प्रैक्टिस करिए इस पूरे पैराग्राफ की, ठीक है। NCERT का है डाइजेशन वाले चैप्टर का, कोई दिक्कत नहीं। नेक्स्ट 169, 169, ये पैराग्राफ आपको अभी कुछ देर पहले भी यानी कि पिछले वीडियो में भी आपको समझाने की कोशिश की थी। Which of the following can be used as bio control agent in the treatment of plant disease, ठीक है। तो इसमें सबसे पहला वर्ड बता चुका था मैं कि बायो कंट्रोल एजेंट का मतलब we are using the living things to control pest. Actually we are controlling the pest by using living thing. बहुत सारे तरीके थे, हमने पूरा पैराग्राफ रीड किया था, अगर आपको याद हो, आपने शिद्दत से अगर अभी वीडियो देखी है पहले तो आपको बिल्कुल याद होगा। और आपको बताया गया था कि प्लांट से रिलेटेड अगर आपको बायो कंट्रोल एजेंट यूज करना है तो सिंपल आंसर is trichoderma, ठीक है, बता चुके हैं आपको, ठीक है। तो ये रहा ट्राइकोडर्मा। पेज नंबर नहीं बताऊंगा मैं इसमें, आपको बिल्कुल नहीं बताना चाहूंगा। अगर आप पहले पुराना देखिए कि कहाँ मैंने पेज नंबर बताया, क्या क्या बातें याद कराई है, ठीक है। प्लांट फंगस है ट्राइकोडर्मा, ठीक है, आंसर यहाँ से देख लीजिए, कोई दिक्कत नहीं। Next 170, phloem in gymnosperm lacks. देखो बहुत अच्छा, लैक्स मतलब पहले तो लैक्स मतलब कुछ बच्चे होते हैं जिन्हें लैक्स मतलब नहीं पता, लैक्स मतलब होता है एब्सेंट, ठीक। अब फ्लोएम इन जिम्नोस्पर्म बोला है, देखो आपको अगर सीक्वेंस की बात की जाए तो चीज़ें पता है, पहले फाइव किंगडम क्लासिफिकेशन आपने पढ़ा है और प्लांट किंगडम भी अगर आपने पढ़ा है तो आपको पता है पहले कौन आया था, algae, bryophyte, pteridophyte, gymnosperm, angiosperm, और सबसे एडवांस कौन है, एंजियोस्पर्म। तो इससे पहले जब भी फ्लेम बना होगा तो ऑब्वियसली उतना इफेक्टिव नहीं बना होगा। तो चीज़ें जो आपने बचपन से इवन नाइन्थ से टेंथ से आप पढ़ते आ रहे हो कि यहाँ भी फ्लेम में ये होता है, जो जो पार्ट पढ़े तो उसमें ही कोई ना कोई कमी होगी, है ना, इफेक्टिवनेस उसमें थोड़ी कम होगी। तो यहाँ पे सिंपल अगर बात की जाए NCERT की, तो NCERT में डायरेक्ट लिखा है कि इसके अंदर सीव ट्यूब और कंपेनियन सेल नहीं होता NCERT में, ठीक है। देख लेते हैं फोर्थ आंसर है क्या, हाँ जी फोर्थ आंसर है। और NCERT में डायरेक्ट लाइन दे रखी है, अगर बात की जाए पेज नंबर 88 पे दे रखा है क्लास इलेवेंथ, पेज नंबर 88 क्लास इलेवेंथ, अभी जाके घर जाके पढ़ना आप, ठीक है। तो दिखा देता हूँ आपको कहाँ पे लिखी है लाइन, ये रहा, gymnosperms have albuminous cell and sieve cell and they lack, they lack sieve tube and companion cell. तो यहाँ पे दो बात याद कर लिया आपने कि सीव ट्यूब और कंपेनियन सेल एब्सेंट होते हैं, चलो बात याद कर लिया। तो उसकी जगह क्या होता है, तो उसकी जगह यहाँ पे लिखा है एल्ब्यूमिनस सेल होता है और सीव सेल्स होते हैं। कोई दिक्कत? बहुत अच्छी। नेक्स्ट 171, ठीक है, ट्वेल्थ वाले बच्चों जो अभी पढ़ रहे हैं उन बच्चों से भी कह रहा हूँ ये क्वेश्चन तो आपके लिए ही है। अगर मैंने आपको अभी, अभी थर्ड चैप्टर तक कंप्लीट कर चुके हैं हम, आपको यहाँ पे बताया हुआ है कि extrusion of second, second polar body from egg nucleus occurs. बहुत अच्छा क्वेश्चन है, छोटा क्वेश्चन है, लेकिन आपको फोकस करा देगा कि अभी NCERT एक लाइन में क्या-क्या बोल जाता है, ठीक है। एक्सट्रूशन मतलब होता है निकलना, कब बना सेकेंडरी पोलर बॉडी, कब बना। अगर आप डिटेल्ड NCERT के इन बिटवीन the line पढ़ोगे तो आपको पता चल जाएगा कि ये स्पर्म एंट्री और बिफोर फर्टिलाइजेशन पे ही होता है, ठीक है। तो इसका आंसर वन होना चाहिए, देख लेते हैं। हाँ जी, वन आंसर है वन सेवन वन का, ठीक है, कोई दिक्कत नहीं। और पेज नंबर फिफ्टी टू पे यहाँ पे पैराग्राफ दिया हुआ है कि जैसे ही स्पर्म टच करता है तब म्यूसिस कम, सेकंड कंप्लीट होता है और तभी सेकेंडरी साइड बनता है। देखो सेकेंडरी पोलर बॉडी कब आएगी? जब म्यूसिस सेकंड कंप्लीट होगा। म्यूसिस सेकंड कब कंप्लीट होगा? जब स्पर्म एंटर होता है। यानी कि स्पर्म एंटर होते ही म्यूसिस सेकंड कंप्लीट हो गया, लेकिन फर्टिलाइजेशन होते होते तक वो बीच का स्टेप, समझ रहे हो, स्पर्म टच किया और फर्टिलाइजेशन हुआ, इसके बीच का स्टेप है सेकेंडरी पोलर बॉडी बनने का। कोई दिक्कत? First answer. Next one seven two, बहुत अच्छा question. Under which of the following condition will there be no change in regarding in reading frame of the following mRNA, यानी कि एमआरएनए का जो सीक्वेंस यहाँ पर दिया है इसके रीडिंग सीक्वेंस में कोई दिक्कत नहीं आएगी, इनमें से कौन सी चीजें होगी तब। देखो आपको सिंपल बात पता है कि हमारा जो जेनेटिक कोड है किस फॉर्म में पढ़ा जाता है, थ्री के सेट में, जिसे क्या बोलते हैं, ट्रिपलेट, है ना। जेनेटिक कोड ट्रिपलेट में पढ़ते हैं आप पता है। तो आपको सिंपल लॉजिक ये लगाना है, पहले तो देखो क्वेश्चन पढ़ते हुए आप तीन तीन का सेट बना लो, तो तीन तीन का सेट बना लिया मैंने कि यहाँ भी एक सेट है ए सी ए ए सी, एक सेट है ए जी सी, एक सेट है जी जी यू, एक सेट है जी सी यू और एक सेट है ए यू यू, ठीक है। तो आपको सिंपली ये करना है कि अगर आप कभी भी एक को छेड़ते हो ना, एक, एक, एक बेस पेयर को हटाते हो, तो ऑब्वियसली चीज़ें इधर उधर हो जाएगी, क्योंकि हमें तीन तीन के सेट में पढ़ना है। तो चीज़ें यहाँ पे जैसे कि यहाँ पे देखा है, दे रखा है कि insertion of G at fifth position, तो फिफ्थ पोजीशन यानी कि यहाँ पे कहीं अगर फिफ्थ पोजीशन पे आप ऐड करोगे तो ऑब्वियसली उसके आगे का फ्रेम पूरा गड़बड़ हो जाएगा। तो ये आंसर नहीं है, ये रीडिंग फ्रेम आगे का पूरा गड़बड़ हो जाएगा, मैं नहीं मानता, ये आंसर नहीं है, ठीक है। आप बोल रहे हैं डिलीशन, चाहे तो जी डिलीट कर दो फिफ्थ पोजीशन पे, तो ये भी नहीं, मैं नहीं मान रहा। आप सिंपली याद रखो कि जो, जो तीन तीन के सेट को कभी तीन के सेट को उठा लो या तीन के सेट को ऐड कर दो, तब कोई दिक्कत नहीं आएगी फ्रेम सेट में। और यहाँ पे अगेन फोर्थ और फिफ्थ दो पोजीशन की बात कर रहा है, तो ये भी एक तरह से गलत आंसर है। तो डायरेक्ट आंसर हो जाएगा इसका फोर्थ, यानी कि सेवन्थ एट्थ नाइन्थ। मैं आपको सिंपल अगर ती-, तीन का पहाड़ा आता है आपको, तीन का पहाड़ा आता होगा तो हो जाएगा, ठीक है। तो यानी कि वन टू थ्री एक साथ हटेगा या एक साथ आएगा, कोई दिक्कत नहीं। फोर फाइव सिक्स एक साथ निकलेगा, एक साथ ऐड होगा, कोई दिक्कत नहीं। सेवन एट नाइन एक साथ निकलेगा, ऐड होगा, कोई दिक्कत नहीं। तो याद रखिएगा तीन के पहाड़े के सेट में कोई दिक्कत नहीं। तो देख लेते हैं, फोर्थ आंसर होना चाहिए मेरे हिसाब से इसका। हाँ जी, फोर्थ आंसर है, कोई दिक्कत नहीं। NCERT। नेक्स्ट क्वेश्चन है वन सेवन थ्री।
The concept of omnis cellula e cellula, बढ़िया लग रहा है बोलने में, सेलुला ए सेलुला, ठीक है। Regarding the cell division was proposed by, ये वर्ड नाइन्थ क्लास से आप टच में है, ठीक है, कोई हीरोगिरी नहीं इसमें, और डायरेक्ट आंसर है इसका रुडोल्फ विर्चो या वर्चो, जो पढ़ो कोई दिक्कत नहीं, बोलने से कुछ नहीं होता, ठीक है। फर्स्ट हो गया इसका आंसर, ठीक है। और NCERT में दे रखा है इस, ये ज़्यादा बाहर जाने की जरूरत नहीं है। Class eleventh, class eleventh page number one two six cell वाले चैप्टर में, what it, ठीक है। और यहाँ पे लिखा हुआ है कि रुडोल्फ, रुडोल्फ विर्चो ने या वर्चू ने फर्स्ट टाइम एक्सप्लेन किया था कि cell divided and new cells are formed from the pre existing, और इसी को बोलते हैं ओमिनस सेलुला ए सेलुला, ठीक है, what it, ठीक है। नेक्स्ट स्टार्ट करते हैं। 174, what triggers activation of protoxin to active BT toxin of Bacillus thuringiensis in bollworm. तो जैसे कि पहले बता चुका हूँ, बीटी इतना बढ़िया वर्ड है, काफ़ी सारे चैप्टर में आ, आ चुका है। वैसे NCERT कम चीज़ें देती है, अब जो जितना ज़्यादा दे रखा उतना फेमस, ठीक है। तो आपको पता है कि जो बेसिलस थुरिंजिएंसिस का जो प्रोटीन निकलता है स्टार्टिंग में वो इनएक्टिव होता है, और इनएक्टिव को एक्टिव करने के लिए हमें क्या चाहिए, गट, और गट के अंदर कौन सा पीएच चाहिए, बेसिक। और NCERT में जो डायरेक्ट शब्द लिखा है अगर बात की जाए तो वो लिखा है एल्केलाइन, यानी कि 174 का आंसर हो गया 3, ठीक है। और कहीं जा, बाहर जाने की जरूरत नहीं है, पेज नंबर 202 बायोटेक्नोलॉजी का एप्लीकेशन वाला चैप्टर क्लास ट्वेल्थ, ठीक है। यहाँ पे लिखा हुआ है इंसेक्टिसाइडल प्रोटीन होता है, इनएक्टिवेट होता है प्रोटॉक्सिन, बट एक्टिव हो जाता है जब उसे एल्कलाइन पीएच मिलता है, गट से बाइंड कर जाता है और मिड गट की बैंड बजा देता है, और मिड गट की बैंड बजा देता है, बजा देता है तो उन कीड़ों के भी बैंड बजा देता है और हमारे मजा आ जाता है। क्लियर, ठीक है। 174 के बाद 175, आइडेंटिफाई the correct pair. देखो क्वेश्चन चाहे कितने भी वर्ड लिखे हो, आंसर हमेशा NCERT से आता है। अभी टाइफाइड फीवर और कंफर्मेटरी टेस्ट की बात कर रहा है तो इसका डायरेक्ट आंसर है वाइडल टेस्ट, NCERT में दिया हुआ है, ठीक है। Fourth answer as it is NCERT में दिया हुआ है, कोई दिक्कत नहीं, ठीक है, गॉट it, ठीक है। नेक्स्ट पढ़ते हैं, which sorry what 176 question number, what is genetic disorder in which an individual has overall masculine development, gynecomastia and is sterile. The, इस क्वेश्चन में सबसे महंगे वर्ड की अगर बात करूं तो that is gynaecomastia, यानी कि ब्रेस्ट डेवलपमेंट, ठीक है, गायनेकोमेस्टिया। अब ये, अ, ब्रेस्ट डेवलप हो गया है, ठीक है, उसकी बात कर रहे हैं, मस्कुलाइन, अ, कैरेक्टर भी है, स्टेराइल हो रखा है लेकिन, ठीक है, स्टेराइल यानी कि स्टाइल वर्ड का मतलब बताना मुझे, ठीक है, पता है मुझे, आपको बताना, ठीक है, ठीक है, यानी कि जो रिप्रोडक्शन नहीं कर सकते, ठीक है। इसकी अगर बात की जाए तो ये भी डायरेक्ट NCERT का है, ठीक है, तो इसका आंसर है सेकंड, ठीक है। और NCERT में डायरेक्ट ये लिखा हुआ है, कहीं जाने की जरूरत नहीं है आपको, पेज नंबर 91 क्लास ट्वेल्थ के बच्चों को बिल्कुल पता होगा। और यहाँ पे सिंपल वर्ड लिखा है कि गायनेकोमेस्टिया वर्ड लिखा है, और ये कौन सा है, क्लाइनफेल्टर सिंड्रोम, और ये स्टराइल भी होता है, ठीक है। सारी बातें इसमें लिखिए। और आप ये सारे डिजीज जो पढ़े हैं, Turner syndrome, Klinefelter syndrome, Down syndrome, ये सारे सिंड्रोम पढ़ना हो सके तो एडवर्ड का एक दो वर्ड याद रख लेना बेटर रहेगा आपके लिए। Next 177, polyblend, a fine powder of recycled modified plastic has proved to be a good material for, again NCERT question, कोई दिक्कत नहीं, वन क्लास ट्वेल्थ में दे रखा है ये, ठीक है। और इसका आंसर होना चाहिए रोड बनाने के लिए यूज़ किया था हमने पॉलीब्लेंड, सबसे महँगा वर्ड। फाउंड प्लास्टिक को यू, रिसाइकल कर करके हमने बनाया था, हमने क्या एक्चुअली एक नाम आपको याद, वैसे आंसर देखते हैं पहले, हाँ थ्री आंसर है। हम्म, इतना इंपॉर्टेंट है कि मैंने इसका पूरा पैराग्राफ दे, दे दिया आपको पढ़ने के लिए। 279 पेज नंबर क्लास ट्वेल्थ के बच्चों को पूरा पता होगा। और इस पैराग्राफ में से आपको क्या-क्या याद रखना है देखते हैं, ठीक है। यहाँ पे बेंगलोर के बारे में दिया हुआ है, बेंगलोर की जगह पे एक, एक लोग थे, नाम था अहमद खान, ठीक है। इन्होंने पॉली ब्लेंड बनाया, ठीक है, फाइन पाउडर प्लास्टिक यूज़ करके, और इसको you, add किस में किया ये भी ज़रूरी है, ठीक है। पॉली ब्लेंड को इन्होंने बिटुमिन, ठीक है, याद रखना, और इससे रोड बना दी। और इसका नेक्स्ट जो आपको याद रखना है कि इससे रोड की क्वालिटी इंक्रीज होती हो गई, ठीक है, वाटर रिपेलेंट प्रॉपर्टी आ गई, ठीक है, लाइफ काफ़ी सारी इवन थ्री टाइम इंक्रीज हो गई, ठीक है। तो ये सारे वर्ड्स आपको याद रखने हैं, ठीक है। Next 178, which of the following foods, which of the following method is the most suitable for the nuclear waste। और आपको न्यूक्लियर वेस्ट के बारे में बात कर रहा है और सबसे बढ़िया तरीका पूछ रहा है। देखो न्यूक्लियर वेस्ट सुनते ही आपके माइंड में दो चीज़ें, अच्छा भी है बुरा भी है। अच्छा क्यों है न्यूक्लियर? न्यूक्लियर वाली चीज़ अच्छी क्यों? क्योंकि उसके अंदर बहुत सारी रेडिएशन है, बहुत सारी एनर्जी है, इलेक्ट्रिसिटी के लिए यूज़ कर सकते हैं। लेकिन घाटा क्या है? दो घाटे, जो दो नेगेटिव चीज़ जो कि आपको मिनिमम याद रखनी है, जो NCERT में दे रखा है कि एक तो इसे, अ, रखेगा, इतना सारा रेडिएशन है, ठीक है। दूसरा इसकी लीकेज हो जाती है, लीकेज हो रखी है काफ़ी सारे सारे इंसिडेंट्स आपने अगर पढ़े हो, three mile, three mile Island वाला, तो वो भी आपके याद होगा, ठीक है। तो इसका अगर बात की जाए तो सबसे बेस्ट तरीका अगर बात करें तो हाँ, आप इसको बरी कर दीजिए, सबसे बेस्ट तरीका। देख लेते हैं इसका आंसर फोर्थ होना चाहिए। हाँ जी फोर्थ है। अरे पूरा पैराग्राफ रेडियो एक्टिव का आपके लिए यहाँ पे, ठीक है, यहाँ पे आपको पूरा का पूरा पैराग्राफ दे रखा है। देखिए इसमें से क्या क्या याद रखना है आपको।
एक तो देखो न्यूक्लियर एनर्जी किसके लिए यूज़ करते हैं? इलेक्ट्रिसिटी के लिए। एक तो नॉन पॉल्यूटेड होता है, ठीक है। दूसरा इसके साथ क्या क्या दिक्कत है, एक तो इसका लीकेज की प्रॉब्लम है। लीकेज के लिए आपको सिंपली जो अभी मैंने बोला थ्री माइल आइसलैंड के बारे में आपको पता होना चाहिए, ये इंसिडेंस हुआ था, ठीक है। और सेकंड ये सेफ है कि नहीं, ठीक है, ये सारी चीज़ें आपको पता होनी चाहिए। और सबसे बेस्ट तरीका यहाँ पे NCERT में दे रखा है कि आप five fifty metre deep below the earth surface आप इसको क्या कर दीजिए, रख दीजिए, बेटर रहेगा, ठीक है। तो ये फोर्थ आंसर कंप्लीट होता। नेक्स्ट बेस्ट क्वेश्चन इन 2019, मतलब ये, ये इतना सा क्वेश्चन आपको काफ़ी सारे पैराग्राफ इवन 50% चैप्टर आपका कंप्लीट करा देगा अगर आप शिद्दत से देखते हैं तो, ठीक है। तो इसमें से जो आप A side match the following है, ए साइड काफ़ी सारे वो हार्मोन्स के नाम दे रखे हैं, बी साइड, ठीक है, कॉलम बी। तो मैं चाहूँगा कि पहले मैं डिजीज़ की थोड़ी जान पहचान कर रहा हूँ आपसे। सबसे पहले बात करते हैं एडिसन डिजीज़, ठीक है। एडिसन डिजीज़ के लिए आपको क्या याद रखना है, ए से एडिसन, ए से एड्रिनल कॉर्टेक्स, सबने नाम सुना, एड्रिनल कॉर्टेक्स, एड्रिनल ग्लैंड जो किडनी के ऊपर होता है दो, ठीक है। एड्रिनल ग्लैंड पे एड्रिनल कॉर्टेक्स, कॉटन कॉर्टेक्स मतलब आउटर पोर्शन, ठीक है। अब वो आउटर पोर्शन कॉर्टिकॉइड्स रिलीज करता है। अब उस कॉर्टेक्स में किसी भी वजह से दिक्कत आ रही है, चाहे तो डैमेज हो गया, ठीक है, डैमेज हो गया, या फिर वो खुद कम सिक्रेट कर रहा है, यानी कि हाइपोसिक्रेशन कर रहा है, तो उस उस कंडीशन में जो डिजीज होती है उसे बोलते हैं एडिसन डिजीज। क्लियर? ए से एडिसन, ए से एड्रिनल कॉर्टेक्स, और दिक्कत क्या आती है, कॉर्टिकॉइड कम हो गया। Got it? Next, next word यहाँ पे मेरे को दिखा डायबिटीज। डायबिटीज तो सबने सुना है। अबे डायबिटीज के दो टाइप दे रखे हैं, डायबिटीज इंसिपिडस और डायबिटीज मिलाइटिस। जिनको पता है अच्छी बात है, और जिनको नहीं पता उनको बताऊं, जो डायबिटीज हम बचपन से पढ़ते आ रहे हैं, यानी कि नाइन टेंथ में हमने पढ़ा है, इलेवेंथ में पढ़ा है, सिंपली वो डायबिटीज हमने सुना है। कौन है रिस्पॉन्सिबल? इंसुलिन, है ना। इंसुलिन कहाँ से निकलता है? पेंक्रियाज से। क्या काम होता है? ग्लूकोज को ठिकाने लगाना, यानी कि ग्लूकोज को ट्रांसपोर्ट करना अपनी अपनी जगह। अब वो इंसुलिन जब भी दिक्कत आती है तो ग्लूकोज को आ, सही से ट्रांसपोर्ट नहीं कर पाता, तो ग्लूकोज धीरे धीरे ब्लड में जमा होता रहता है, और फिर इसी कंडीशन को बोलते हैं डायबिटीज। ये वर्ड तो सुना है। अब यहाँ दो वर्ड है, डायबिटीज इंसिपिडस और डायबिटीज मेलाइटिस। तो यहाँ पे जो इंसुलिन पे डिपेंड होके जो डायबिटीज है उसे बोलते हैं डायबिटीज मेलाइटिस। Got it? जो बचपन से डायबिटीज पढ़ते आ रहे हैं that is diabetes mellitus. अब बात की जाए डायबिटीज इंसिपिडस की, अगर बात की जाए तो एक हार्मोन अगर आपने सुना हो, ADH, anti diuretic hormone, anti diuretic hormone, यानी कि यूरी, यूरी, एंटी डायरेटिक, एंटी मतलब होता है अपोजिट, ठीक है, डायरेटिक मतलब यूरिन से रिलेटेड, यानी कि डायूरेसिस, यूरिन निकाल, यानी कि ये हार्मोन किडनी पे काम करता है डायरेक्ट, और किडनी पे काम कर करके हमारी यूरिन को कंसंट्रेट कर कोशिश करता है, चीजें एब्जॉर्ब करता है, खासकर डीसीटी वाले पोर्शन पे काम करता है, ठीक है। जब उसमें दिक्कत आएगी एडीएच में तो एब्जॉर्प्शन वगैरह कम होगा और जो पेशेंट है उसे बार बार यूरिनेशन होगा।
बहुत ज़्यादा यूरिन आएगा, मतलब ठीक है, फ्रिक्वेंटली, और उसके चक्कर में उसे प्यास भी लगेगी। तो ये कंडीशन डायबिटीज़ के सिमिलर ही होती है। तो इस टाइप के डायबिटीज़ को हम बोलते हैं diabetes insipidus. Got it? Insulin dependent diabetes mellitus, insulin पे जो डिपेंड नहीं है, जो एडीएच की वजह से है, that is diabetes insipidus. Got it? ठीक है, अब बात करते हैं एक्रोमेगाली की। एक्रोमेगाली वर्ड आप सिंपल रिलेट कर सकते हैं पिट्यूटरी से। पिट्यूटरी नाम पता होगा आपको, ठीक है। अब जैसे कि ग्रोथ हार्मोन है, ग्रोथ हार्मोन ठीक ठाक निकल रहा तो, तो ठीक है, ज़्यादा निकलेगा तो जायंट हो जाता है, कम निकलता है तो ड्वार्फनेस हो जाती है। गॉट it? ठीक है, तो जब कम निकलता है पिट्यूटरी का सिक्रेशन, सॉरी ज़्यादा निकलता है, गॉट it, गलती हो गई, जब पिट्यूटरी ज़्यादा सिक्रेशन करने लगता है तो उस कंडीशन को बोलते हैं एक्रोमेगाली, यानी कि आपका जो पार्ट्स है वो ज़्यादा ग्रोथ करने लगेंगे। तो रिलेटेड किससे है? ग्रोथ हार्मोन से, जो कि पिट्यूटरी से निकलता है। और जो गोइटर है वो सबको पता है, बच्चों को भी पता है कि गोइटर किससे रिलेटेड है, थायराइड। और थायराइड से क्या रिलेटेड है, कौन सा हार्मोन, थायरॉक्सिन। तो डायरेक्ट इसके अगर आंसर की बात की जाए तो इंसुलिन ए का हो गया फिफ्थ, थायरॉक्सिन का हो गया फोर्थ, कॉर्टिकॉइड क्या हो गया बताया था अभी, ए से एडिसन, ए से एड्रिनल कॉर्टेक्स। और ग्रोथ हार्मोन की बात की जाए तो ये क्या हो गया, एक्रोमेगेली। तो आपका आंसर हो जाना चाहिए थ्री। देख लेते हैं, हाँ एकदम करेक्ट आंसर, पूरा NCERT. हाँ जी, पैराग्राफ देखिए यहाँ पे, देखिए सारी बात इंपॉर्टेंट पैराग्राफ है ये पूरा। एड्रिनल ग्लैंड, कॉर्टेक्स, हाइपोसिक्रेट यानी कि कम सिक्रेट होना या खराब हो गया है, ठीक है, ये सारे डिजीज और एडिसन डिजीज के बारे में दे रखा है, ठीक है। ठीक है, बॉडी लॉस हो जाता है, वेट लॉस हो जाता है, सारी बातें लिखिए, बहुत अच्छा पैराग्राफ है, आप साथ में पढ़िएगा इसे। डायबिटीज इंसिपिडस के बारे में दे रखा है और यहाँ पर दे रखा है direct ADH, anti diuretic hormone, ठीक है। इसमें जो की कीवर्ड है, यानी कि जब भी डिफिशियंसी होगी एडीएच की तो डायबिटीज इंसिपिडस हो जाएगा, बहुत सारा यूरिन आएगा, इंटेंस थर्स्ट लगेगा यानी कि प्यास लगेगी पेशेंट को, ठीक है। तो ये सारी बातें यहाँ लिखी हुई है, कहीं जाने की जरूरत नहीं है, NCERT में ही। Now we are on the last question 180। NCERT से एक एकदम कोई दिक्कत नहीं। Select the correct option, correct option पहले हाईलाइट तो करेक्ट सीख करना है, ठीक है पूरा। तो यहाँ पे देखा आपको पता है कितने रिब्स होते हैं हमारे पास, 12 पेयर यानी कि 24 है ना पेयर के हिसाब से, ठीक है। तो हमने डिवाइड कर रखा है वन टू सेवन, ठीक है, वन टू सेवन अच्छे अच्छे वाले यानी कि ट्रू वाले, फिर एट नाइन टेन ठीक ठीक फॉल्स नकली नकली वाले, फिर इलेवन ट्वेल्व वाले फ्लोटिंग वाले, हमने याद कर रखा है। बाकी देख लेते हैं क्या गलती है क्या नहीं। एट नाइन टेन जो रिब्स है वो आर्टिकुलेट होता है डायरेक्टली स्टर्नम से, तो ये तो गलत है भाई, क्योंकि ये सेवन्थ वाले रिब से अटैच होता है, तो हमें करेक्ट ढूंढना है, ये तो गलत है, छोड़ो। इलेवन ट्वेल्थ Pairs of ribs are connected to the sternum with the help of cartilage. Actually ये तो हवा में ही होता है, तो ये भी गलत हो गया, ये तो फ्लोटिंग है, क्या ऑप्शन दे रहा है, ये तो गलती है। Each rib is a flat thin bone, all ribs are connected to the dorsally. यहाँ पे जो वर्ड यूज किया ना ऑल, यहाँ पे दिक्कत हो रही है, सब कनेक्ट नहीं होते वेंट्रली और आगे पीछे, ठीक है। तो तीन तो गलती हो गई। तो लास्ट का सिंपल आंसर है कि सेवन पेयर होते हैं, ठीक है, थ्री वर्टिब्रो कॉन्ट्रल होते हैं और दो क्या होते हैं, वर्टिब्रल रिब्स होते हैं, ठीक है। तो इसका आंसर डायरेक्ट हो जाएगा फोर्थ, देख लेते हैं एक बार। हाँ जी, फोर्थ आंसर है। और पैराग्राफ है हमारे पास ये पूरा का पूरा आपके पास। अगर पेज नंबर की बात की जाए तो three one zero class eleven diagram, ठीक है। पढ़ते हैं इसे, थोड़ा पैराग्राफ पढ़ लेते हैं, ठीक है। ट्वेल्व पेयर ऑफ रिब्स होता है, दे रखा है यहाँ पे। फ्लैट होता है, वेंट्रल यानी कि आगे की साइड से स्टर्नम से कनेक्ट होता है, पीछे की साइड से वर्टेब्रल कॉलम से। दो आर्टिक-, आर्टिकुलेशन होती है। तो यहाँ पे बाइसेफेलिक, ये वर्ड अच्छा है भाई, बहुत अच्छा वर्ड बाइसेफेलिक, याद रखना भाई। फर्स्ट सेवन को हम ट्रू रिब्स बोलते हैं, ठीक है। उसके बाद एट नाइन टेंथ को हम क्या बोलते हैं, फॉल्स रिब, ठीक है, यहाँ पे लिखा हुआ है। और जो इलेवन ट्वेल्थ यानी कि जो लास्ट पेयर है इसको बोलते हैं फ्लोटिंग रिब्स, ठीक है। रीजन यही है, ठीक है। जो वन टू सेवन है वो आगे पीछे दोनों साइड सही से कनेक्ट होते हैं, ठीक है। Eight nine tenth back side side से कनेक्ट होते हैं, लेकिन आगे की साइड यानी कि वेंट्रल के साइड से वो सेवन्थ रिब पे कनेक्ट होते हैं। और जो लास्ट वाले इलेवन ट्वेल्थ वाले वो बैक साइड से कनेक्ट होते हैं, यानी कि डॉर्सली कनेक्ट होते हैं, आगे कनेक्ट नहीं होते। तो यहाँ तक आपके लिए अभी तक ये था। कैसा लगा? बहुत टाइम लगा, I know आपको लग रहा होगा सर ने बहुत टाइम लिया, लेकिन चीज़ें बताई गई है आपको NCERT से रिलेटेड है। कोई नहीं बताएगा आपको, पूरे यूट्यूब पे सर्च कर लीजिए कि NCERT बताइए सर, कोई नहीं बताएगा कि इस क्वेश्चन का आंसर NCERT पे कहाँ लिखा है, कौन से पेज नंबर पे लिखा है, कोई नहीं बताएगा, सिर्फ प्रेम सर Vedic Academy बताएंगे आपको, ठीक है। ऑल द वेरी बेस्ट बच्चों, जिस तरीके से मैंने समझाने की कोशिश की, की वैसी आपको पढ़ना भी है। NCERT, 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 ठीक है। तो बाकी चैनल को सपोर्ट करिए, जो नीडी बच्चे हैं उनको शेयर करिए, चैनल को सब्सक्राइब करिए और आगे बढ़ते रहिए। यही टाइम है आपका पढ़ने का, एफिशिएंसी दिखाइए, ठीक है। ऑल द बेस्ट, एंजॉय।
We're only young once, young once, but we live for it, we die for it, we live for forever. They say you're only young once, young once, but we live for it, we live for it, we live for it.